Hello viewers, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको सोया कबाब बनाना सिखाऊंगी जो कि सोयाबीन से बनते हैं। सोयाबीन एक प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स है। ये देखिए, ये हमने 1 cup हमने सोयाबीन लिए हैं। जो ये लोग वेजिटेरियन होते हैं ये लोग इसको यूज़ करते हैं। और मेरे काफ़ी व्यूवर्स हैं जिन्होंने मुझसे फरमाइश की थी कि आप soya chunks kebab बनाने सिखाएं। इसके लिए हमने जो हमने सोया को हमने भिगो के रखा हुआ था और हमने 1 Boiled potato लिया है, यानी कि उबला हुआ आलू। ये जो सोयाबीन होता है इनको 15 मिनट पहले आपको पानी में भिगोना है, सोक करना है और फिर इसके बाद ये थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं। फिर हम क्या करेंगे, एक बोल में हम इसको स्क्वीज़ करके, यानी कि इसका जो पानी है काफ़ी, इसको ड्रेन करके हम एक साइड में रख लेंगे। इसको बॉयल करने की ज़रूरत नहीं होती, जैसे हम मीट को या चिकन को हम बॉयल करते हैं, लेकिन जो इसका टेस्ट होता है ये आप समझिए कि एक मीट का एक अल्टरनेटिव है। और जो हमारा potato था वो हमने मैश किया हुआ इसमें डाल दिया है, जिस तरह टिक टिक्की बनती है। ये हमने मसाले लिए हैं, 1 टीस्पून हमने सब लिया है, red chilli powder, Amchur powder, salt, garam masala and ज़ीरा। अगर आप बच्चों के लिए बना लेते हैं आप इसको हाफ हाफ कर सकते हैं कि ज़्यादा लेस स्पाइसी करने के लिए। तो हमने ये 1 टीस्पून के रेशो से लिया है। ये आप इसमें मिक्स कर लीजिए, बहुत ही इजी बन जाते हैं, बहुत जल्दी। अगर आपको बच्चों के लंच में देना है सुबह स्कूल के लिए तो आप 2 दिन पहले इसको फ्रीज़ कर दीजिए फ्रिज में 2-3 दिन के लिए, फिर सुबह इसे लंच में आप बना के दीजिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। एक शाम के टाइम का स्नैक भी बहुत अच्छा है कि आप चाय के साथ इसे खा सकते हैं एज ए स्नैक के तौर पर। इसमें थोड़ा सा हमने Corriandor यानी हरा धनिया लिया है, वो हमने बारीक बारीक काटा हुआ है, और हमने हाफ जो है वो Green chilli ली है। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग to taste ले सकते हैं। सोयाबीन जो होता है इसके अंदर काफ़ी प्रोटीन होता है जो हमारे बच्चों की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये आप इसे ले सकते हैं और इसका जो टेस्ट होता है बिल्कुल मटन के कबाब की तरह बनता है। इसको मिक्स करने के लिए हमने Rice flour लिया है 2 टीस्पून। आप चाहें इसको बेसन भी ले सकते हैं। इसको हमें जोड़ने के लिए बनता है क्योंकि जो हमारा जो मटन होता है वो तो बहुत अच्छी तरह मिक्स हो जाता है, सॉफ्ट होता है, लेकिन जो सोयाबीन होता है वो थोड़ा टाइट होता है, तो ये आसानी से मिक्स होने में थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा जूसी नहीं होता। तो इसको देखिए हमने हाथों से ही मैश किया हुआ है और इसके हमने छोटे-छोटे टिक्की शेप में हमने कबाब बना लिए हैं। जैसे आप शामी कबाब बनाते हैं या टिक्की बनाते हैं उस शेप में आप इसको बना सकते हैं। इसको हम फ्रिज में स्टोर करके फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं, काफ़ी दिनों में तक हमारे काम आते हैं ये और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। देखिए ये आप इसे कबाब की शेप में बना लें, टिक्की की शेप में बना लें, चाहे तो सीख कबाब की शेप में भी बना सकते हैं आप इसको। इसको रोस्ट भी करते हैं स्टिक्स पर, स्क्यूवर्स पर लगाकर, जैसे चाहे आप इसे खा सकते हैं।
सोयाबीन जो होता है ये ज़्यादा ये ख़राब नहीं होता, आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। ये देखिए जो हमने टिक्की शेप में इसको बना लिया है, छोटे छोटे बहुत जल्द बन जाते हैं। अब हम इसको फ्राई करने की तैयारी करेंगे। यहाँ हमने अपने एक पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। ये देखिए जब हमारा ऑयल जो है वो गर्म हो गया है तो हम इसके अंदर वन बाय वन अपनी जो टिक्की है, कबाब है, वो हम इसके अंदर डालेंगे। और ये बहुत जल्दी सिक जाते हैं। जैसे ही एक साइड से आपके गोल्डन ब्राउन हुए तो आप इसकी साइड चेंज कर दीजिए। ये देखिए ये हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। बच्चे बहुत शौक से खाते हैं इसको। पहले हम इसको खाते नहीं थे, लेकिन जब हमने इसको खाना शुरू किया तो हमें भी बहुत मज़ेदार लगे। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसे बने। Green chutney, red so chilli sauce, tomato sauce के साथ आप इसे खाइए। एक पेपर टॉप पेपर टॉवल पर लेकर हमने इसको डिश आउट कर लिया है ताकि इसका ऑयल जो है वो एब्जॉर्ब हो जाए। मेरी वीडियोस को सब्सक्राइब एंड लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching.